यशु अठारमा बाब और बनी इस्राइल की सारी जमायत ने सिला में जमा होकर खैमाए इज्टमा को वहां खड़ा किया और वो मुल्क उनके आगे मगलूब हो चुका था और बनी इस्राइल में साथ कबीले ऐसे रह गये थे, जिनकी मिरास उनको तक्सीम होने ना पाई थी तुम कब तक उस मुल्क पर कबजा करने में, जो खुदावन तुम्हारे बाब दादा के खुदा ने तुमको दिया है, सुस्ती करोगे, सो तुम अपने लिए हर कबीला में से तीन शक्स चुन लो, मैं उनको भेजूँगा और वो जाकर उस मुल्क में सैर करेंगे, और अपनी अपनी मिरास के मुआफिक उसका हल लिखकर मेरे पास आएंगे, वो उसके साथ हिस्से करेंगे, यहुदा अपनी सरहद में जनूब की तरफ और यूसफ का खांदान अपनी सरहद में शिमाल की तरफ रहेगा, सो तुम उस मुल्क के साथ हिस्से लिखकर मेरे पास यहां लाओ, ताके मैं खुदावन के आगे जो हमारा खुदा है, तुम्हारे लिए कुर्रा डालूँ, क्यूंके तुम्हारे दर्मियान लावियों का कोई हिस्सा नहीं, इसलिए के खुदावन की कहानत उनकी मिरास है, और जद और रॉबिन और मनसी के आधे कबीले को यर्दन के उस पार मश्रिक की तरफ मिरास मिल चुकी है, जिसे खुदावन के बंदा मूसा ने उनको दिया, पस वो मर्द उठकर रवाना हुए, और यशु को उनको जो उस मुल्क का हाल लिखने के लिए गए, ताकीद की, के तुम जाकर उस मुल्क में सैर करो, और उसका हाल लिखकर फिर मेरे पास आओ, और मैं सला में खुदावन के आगे तुम्हारे लिए कुरा डालूँगा, चुनाचे उन्होंने जाकर उस मुल्क में सैर की, और शेहरों के साथ हिस्से करके, उनका हाल किताब में लिखा, औ और सैला की खैमगा में यशु के पास लोटे तब यशु ने सैला में उनके लिए खुदावंद के हजूर कुर्रा डाला और वहीं यशु ने उस मुल्क को बनी इसराइल की तकसीमों के मताबक उनको बांट दिया और बनी बिन्यमीन के कबीला का कुर्रा उनके घरानों के मताबक निकला और उनके हिस्सा की हद बनी यहूदा और बनी यूसुफ के दर्मियान पड़ी सो उनकी शमाली हद यर्दन से शुरू हुई और यह हद यर्भू के पास से शमाल की तरफ गुजर कर कोहिस्तानी मुल्क से होती हुई मगर्ब की तरफ बैत आउन के बियाबान तक पहुँची और वो हद वहां से लोस को जो बैतिल है गई और लोस के जनूब से उस पहाड के बराबर होती हुई जो नीचे के बैत हरून के जनूब में है अतारात अद्रार को जा निकली और वो मगर्ब की तरफ से मुड़कर जनूब को जुकी और बैते हुरोन के सामने के पहाड से होती हुई जनूब की तरफ बनी यहूदा के एक शहर किरते बाल तक जो किरते यरियम है चली गई ये मगर्बी हिस्सा था और जनूबी हिद किरते यरियम की इंतहा से शुरू ही और वो हिद मगर्ब की तरफ आवे नफ्तू के चश्मे तक चली गई और वहां से वो हिद उस पहाड की सिरे तक जो हनूम के बेटे की वादी के सामने है गई ये रिफाइम की वादी के शुमाल में है और फिर वहां से जनूब की तरफ हनूम की वादी और यबूसियों के बराबर से गुजरती हुई एन राजिल पहुँची वहां से वो शिमाल की तरफ मुड़कर और एन शम्मस से गुजरती हुई जलवत को गई जो उदमीम की चड़ाई के मुकाबल है और वहां से रॉबिन के बेटे बोहन के पत्थर तक पहुँची और फिर शमाल को जाकर मैदान के मुकाबल के रुख से निकलती हुई मैदान ही में जाकर उत्री फिर वो हद वहां से बेटे हुजला के शमाली पहलू तक पहुँची और उस हद का खातिमा द्रियाए शोर की शमाली खाड़ी पर हुआ जो यर्दन के जनूवी सिरे पर है ये जनूब की हद थी और उसकी मश्र की सिम्त की हद यर्दन ठहरा बनी बिनियमीन की मिरास उनकी चागिर्द की हदों के इतिबार से और उनके घरानों के मुआफिक ये थी और बनी बिनियमीन के कबीला के शहर उनके घरानों के मुआफिक ये थे यरहू और बैत हजला और अमीक कसीस और बैत इरावा और बैत सरियम और बैतिल और ओएम और फारा और उफरा और कुफरल अमूनी और उफनी और जिबा ये बारा शहर थे और इनके गाउं भी थे जो जिबून और रामा और बेरोध मिस्वा और कफीरा और मोजा और रिकम और इर्फाइल और तराला और जिला अल्फ और यबूसियों का शहर जो यरुशलम है और जिबत और किरित ये चौदा शहर हैं और इनके गाउं भी हैं बनी बिनियमीन की मिरास उनके घरानों के मुआफिक ये है